Good morning everyone. देखिए दस हज़ार एक सौ एक LRC amin पदों का जो बहाली प्रक्रिया चल रहा है, ठीक है, इसके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना इंफॉर्मेशन जारी किया गया है। सभी जो भी पदों में चयनित हुए हैं वो भी नहीं चयनित हुए हैं उनको, उनके लिए भी। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ होता है आपके साथ शेयर करते हैं, ठीक है। इसलिए चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है। जो भी अपडेट आता है छोटा से छोटा बड़ा से बड़ा LRC से रिलेटेड आप सभी को देते हैं। जी हाँ, एक अपडेट आया है, देखते हैं क्या कुछ अपडेट है, ठीक है। तो चलिए बिना ले देरी का वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए ये आज के डेट में जारी किया गया है, ठीक है। ये पेपर का कटिंग है, ठीक है। एक विभाग का जो है नोटिस भी जारी हुआ है, देखते हैं उसमें कुछ स्पष्ट तरीके से क्या कुछ वर्णन किया गया है। देखिए, आवश्यक सूचना है बिहार सरकार राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की तरफ से। बिहार विशेष सर्वेक्षण एवं बंदोबस्त कार्यक्रम के अंतर्गत नवचयनित, ध्यान दीजिएगा, नवचयनित अभ्यर्थियों का विभिन्न पदों पर जैसे एएसओ के पद पर, कानूनगो के पद पर और लिपिक के पद पर, अमीन के पद पर योगदान प्रदान करने की अंतिम तिथि 10 जुलाई 2024 तक निर्धारित की गई थी, ठीक है। जैसा कि सभी को पता है और बहुत लोग 10 तारीख तक ज्वाइनिंग भी कर लिए हुए हैं और एक जो है लिस्ट भी आया था कि कितने लोग नहीं ज्वाइन किए उसका। उक्त निर्धारित तिथि तक कतिपय नवचयनित अभ्यर्थियों द्वारा योगदान नहीं किया गया है। बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो इस डेट तक ना ही अपना ज्वाइनिंग पत्र लिए हैं और ना ही ज्वाइन कर पाए हैं, ठीक है। उपरोक्त परिप्रेक्ष्य में कहना है, निदेशालय स्तर की समीक्षा में निर्णय लिया गया है वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा पूर्व निर्धारित तिथि 10 जुलाई 2024 तक अपना योगदान नहीं किया गया है अथवा वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा दिनांक 3/7/2024 को नियुक्ति पत्र प्राप्त नहीं किया गया है को योगदान करने हेतु अंतिम पर अवसर प्रदान किया जा रहा है। देखिए, जो भी लोग ज्वाइन नहीं किए हैं, चाहे नियुक्ति पत्र नहीं लिए हैं, उन लोगों को एक और मौका दिया जा रहा है। जी हाँ, एक और मौका दिया जा रहा है। वैसे कैंडिडेट जिनका मैसेज आता था कि सर किसी और कारण से हम ज्वाइन नहीं कर पाए हैं, मुझे मौका मिलेगा, तो देखिए अब विभाग जो है बहुत खुश है और दरिया दिल वाला विभाग है, फिर से आपको एक और मौका दे रहा है, ठीक है। उपरोक्त निर्णय में कहना है कि वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा नियुक्ति पत्र प्राप्त करने हेतु पूर्व निर्धारित 3/7/2024 तक नियुक्ति पत्र प्राप्त नहीं किया गया है, साथ ही वैसे अन्य अभ्यर्थी जिनके द्वारा नियुक्ति पत्र प्राप्त किए जाने के बावजूद योगदान के पूर्व निर्धारित तिथि दो हज़ार दस जुलाई 2024 तक अपना योगदान नहीं दिया गया है के पदवार एवं तिथिवार निम्न प्रकार योगदान हेतु अवसर प्रदान किया जाता है। देखिए, एएसओ का जो है आप योगदान दे सकते हैं इकतीस सात दो हज़ार चौबीस तक। विशेष सर्वेक्षण कानूनगो का भी इकतीस सात दो हज़ार चौबीस तक, विशेष सर्वेक्षण लिपिक का भी इकतीस सात दो हज़ार चौबीस तक और विशेष सर्वेक्षण अमीन का भी जो है इकतीस सात दो हज़ार चौबीस तक। तो बहुत ही एक लंबा जो है एक्सटेंड किया गया है ज्वाइनिंग करने के लिए, बहुत लंबा समय दिया गया है, ठीक है। आप 31 जुलाई 2024 तक अपना योगदान दे सकते हैं, ठीक है। समय है 10 बजे से शाम के 4 बजे तक और जो भी जिला आपको नियुक्त किया गया है नियुक्ति पत्र वहीं आपको मिलेगा, वहीं ज्वाइनिंग होगा। देखिए संबंधित आवंटित पदस्थापित जिला बंदोबस्त कार्यालय में देख लीजिए, उपरोक्त निर्धारित अंतिम तिथि है। इसके बाद किसी भी प्रकार का योगदान अवसर भविष्य में प्रदान नहीं किया जाएगा। निर्धारित अंतिम तिथि इकतीस सात दो हज़ार चौबीस तक चौबीस तक योगदान नहीं करने वाले नवचयनित अभ्यर्थियों का यह मानते हुए अभ्यर्थित्व रद्द कर दिया जाएगा कि वे योगदान करने इच्छुक नहीं है। निर्धारित तिथि को योगदान नहीं करने वाले अभ्यर्थियों पर भविष्य में किसी भी प्रकार से विचार नहीं किया जाएगा। तो ये तो फॉर्मेलिटीज़ है, ठीक है, अन्यथा ये दोबारा मौका क्यों देती विभाग, है कि नहीं। तो यह अंतिम अवसर अभ्यर्थियों पर लागू नहीं होगा जो निदेशालय स्तर में पूर्व में संविदा नियोजित होकर निदेशालय के नियंत्रणाधीन बंदोबस्त कार्यालयों में विभिन्न विशेष सर्वेक्षण संविदा आधारित पदों पर कार्य कर रहे हैं तथा उनका योगदान त्याग पत्र स्वीकृति की प्रत्याशा में लंबित है। देखिए, विभिन्न संविदा पदों पर अभी तक योगदान न करने वाले सभी अभ्यर्थियों की सूची निदेशालय वेबसाइट पर देखा जा सकता है, ठीक है। तो जय सिंह का यहाँ साइन भी है, देख लीजिए अठारह तारीख के डेट में, ठीक है। तो एक बहुत बड़ा जो है न्यूज़ है जो दोबारा आप लोगों को मौका मिल रहा है, ठीक है। तो वीडियो को देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।